हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Nylon Khaman की ऐसी परफेक्ट रेसिपी जो कभी भी फेल नहीं होगी, परफेक्ट स्पॉन्जी बनेगा। So let's start our recipe. यहाँ पे मैंने मेज़रमेंट जो 1 कप वाले हैं टू फोर्टी एम एल के कप से लिए हैं। बेसन को अच्छे से छान लेना है इसको आपको। देन दूसरे बाउल में Citric Acid, थोड़ी सी चीनी और पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरीके से। उसके बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा नमक, अगेन हम लोग मिक्स करेंगे, ऑयल डालेंगे और मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा बेसन इंटरवल इंटरवल में डालेंगे, एक साथ पूरा बेसन नहीं डालना है। यहाँ पे मैंने पूरे बेसन को 3 इंटरवल में डाला है और हर इंटरवल में हम लोगों ने अच्छे से मिक्स किया है। अगेन यहाँ पे 1/4 कप में पानी ऐड कर देती हूँ, अगेन मिक्स कर लेते हैं। 10 मिनट रेस्टिंग के बाद यहाँ पे हम लोग अगेन पानी ऐड करेंगे क्योंकि batter अभी ठीक हो चुका है। तो इस तरीके से मिक्स करने के बाद यहाँ पे डालूंगी मैं 3/4 TSP baking soda और पानी और अगेन इसको मिक्स करेंगे और अभी हम लोग टीन में डाल देंगे। मेक श्योर यहाँ पे नोट यहाँ पे ये है कि बिल्कुल भी टीन को टैप नहीं करना है और हमें स्टीम करना है 15 से 20 मिनट के लिए। और यहाँ पे आपका ये खमन बनके रेडी है। अभी बना लेते हैं sugar syrup. पानी डाल के चीनी ऐड कर दी है, बॉईल आते ही इसे हम लोग इसके ऊपर डाल देंगे। थोड़ी देर के बाद पूरा पानी यहाँ पे सोख हो जाएगा। अब बनाएंगे तड़का। ऑयल डाल दिया है, राई, जीरा, Curry Leaves और स्लिट करके ग्रीन चिली। आप ग्रीन चिली कम ज़्यादा ले सकते हैं। और ये जाएगा तड़का इस खमन के ऊपर। And your khaman is ready. इसको डीमोल्ड करके हम लोग इसके पीसेस कट कर लेते हैं। And now your Nylon Khaman is ready to eat. और यहाँ पे आप देख सकते हैं हर एक स्पंज आपका कितना परफेक्ट तरीके से आया है। यहाँ पे पोर्स दिख रहे हैं और देखिए कितना स्पंजी बना है। And taste is too awesome guys. ये रेसिपी बिल्कुल फेल नहीं होगी, ट्राई ज़रूर कीजिए and just enjoy with me. Thank you.